दूध पीने के लिए कुछ सवाल जवाब। नंबर एक, क्या सुबह खाली पेट दूध पीना चाहिए? इसका जवाब है, खाली पेट दूध पीने से कब्ज और गैस की परेशानी होती है। ऐसे में जिन लोगों को पहले से ही डाइजेशन संबंधी दिक्कतें हैं, उन्हें कुछ खाने के बाद ही दूध पीना चाहिए। हालाँकि छोटे बच्चों के मामले में ऐसा नहीं है, वो दिन में किसी भी वक्त दूध पी सकते हैं। बड़ों को दूध के सम, सुबह के समय दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर दो, रात में दूध में क्या डालकर पीना चाहिए? जवाब है इसका, रात में दूध में बादाम डालकर पी सकते हैं, क्योंकि बादाम में बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं और पोषक तत्वों का ये खजाना होता है। नंबर दो, इलायची पाउडर हम रात में दूध में डाल सकते हैं। इलायची शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। नंबर तीन, शहद। शहद दूध में मिलाकर पीने से शरीर की कई परेशानी आसानी से दूर होती हैं। उसके बाद गुड़। गुड़ शरीर के लिए बहुत आवश्यक होता है और इसे हम दूध के साथ रोज़ ले सकते हैं थोड़ा सा। नंबर तीन, दूध खड़े होकर क्यों पीना चाहिए? इसका जवाब है, दूध खड़े होकर पीने से ये शरीर के सभी हिस्सों तक आसानी से पहुँच जाता है और जल्दी अवशोषित होने लगता है। इससे शरीर के सभी न्यूट्रिएंट्स मिल पाते हैं। दूसरी तरफ अगर आप बैठकर दूध पीते हैं तो ये पोजीशन स्पीड ब्रेकर की तरह काम करती है और दूध धीरे-धीरे शरीर के अलग-अलग हिस्सों में पहुंचता है। नंबर चार, आयुर्वेद के अनुसार दूध कैसे पिए? इसका जवाब है, आयुर्वेद के अनुसार रात को दूध पीने से ओजस मिलता है। जब आप उचित पाचन प्राप्त करते हैं तो ओजस को आयुर्वेद में एक अवस्था के रूप में जाना जाता है। दूध में शामक गुण भी होते हैं, इसलिए सोने से पहले दूध पीने से आप शांत हो सकते हैं और आपको अच्छी नींद लेने में मदद मिल सकती है। गतिविधि के स्तर कम होने के कारण रात में दूध से कैल्शियम का अवशोषण भी बेहतर रूप से होता है। नंबर पाँच, दूध पीने के बाद क्या-क्या नहीं हमें खाना चाहिए? तो इसका जवाब है कि दूध पीने के बाद कभी भी हमें ये चीज़ें नहीं खानी चाहिए, जैसे नींबू, दही, खट्टे फल, मूली, नॉन वेज, मछली, चिकन, उड़द दाल को दूध पीने के तुरंत बाद खाने से तो हार्ट अटैक का खतरा तक बढ़ जाता है। इसलिए ये चीज़ें हमें कभी भी दूध पीने के बाद नहीं खानी चाहिए। नंबर छः, खाना खाने के बाद तुरंत दूध पीने से क्या होता है? और इसका जवाब है कि खाना खाने के तुरंत दूध पीने से व्यक्ति का मस्तिष्क शांत होता है और थकान दूर होती है, जिससे आपको अच्छी और गहरी नींद लेने में मदद मिलती है। भोजन का पाचन बेहतर होता है। अगर आप रोजाना खाना खाने के बाद दूध का सेवन करते हैं तो ये भोजन को पचाने या डाइजेशन में हमारी मदद करता है, जिससे खाना वेस्ट नहीं होता है और उसका पूरा लाभ हमारे शरीर को मिलता है। नंबर सात, क्या दूध पीने से वजन बढ़ता है? और इसका जवाब है कि कई वैज्ञानिकों की कई रिसर्च में ये साबित हो चुका है कि कैल्शियम से हमारे शरीर की फैट बर्न करने की क्षमता बढ़ती है। इसके अलावा इसमें मौजूद मिल्क प्रोटीन भी फैट बर्न करने में मदद करते हैं। इसका मतलब है कि दूध पीने से वजन बढ़ता नहीं, उल्टा दूध पीने से वजन हमारा कम होता है। नंबर आठ, एक गिलास भैंस के दूध में कितना फैट होता है? और इसका जवाब है, गाय के दूध में तीन से चार प्रतिशत फैट होता है, वहीं भैंस के दूध में सात से आठ प्रतिशत फैट पाया जाता है। और नंबर दो, गाय के दूध के प्रोटीन कम होता है, जबकि भैंस के दूध में प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होती है। नंबर नौ, एक गिलास दूध में कितना कैल्शियम मिलता है? और इसका जवाब है, दूध में कैल्शियम की मात्रा अच्छी खासी होती है। एक गिलास दूध से लगभग 300 मिलीग्राम कैल्शियम हमें मिलता है। नंबर दस, क्या दूध कैल्शियम को बढ़ाता है? तो इसका जवाब है, कैल्शियम का सबसे अच्छा सोर्स दूध को माना जाता है। इसलिए कहा भी जाता है कि नियमित रूप से दूध का सेवन करना चाहिए। एक गिलास दूध में करीब 300 ग्राम कैल्शियम होता है। अगर दूध स्किप हुआ तो समझ सकते हैं कि शरीर में कितने कैल्शियम की कमी हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।